बाई साब क्या पिक्चर बनाई है नागर्षिन आपने आज जब मैं सुबह उठा तो मैंने ट्विटर पे दो तिन रिव्यूस पड़े मुझे रिव्यूस ठीक ठाक नहीं लेगे जिन में से एक बंदे ने मुवी को तीन स्टार रिव्यू दिये थे एक बंदे ने बोला नागोशिन का स्क्रीन प्ले बहुत कमजोर है भाई तुम मुझे गलती से दिख मत जाना क्योंकि स्क्रीन प्ले क्या होता है बंदा ये मुवी में खा गया है इस मुवी का इंटरनल ब्लॉक और फाइनल ब्लॉक क्लाइमेक्स इसका बहुत बढ़ा गजामपल है और मैसे पता है मेरे थेटर में एक बंदा था जो बोला था कि क्या बाकवास मुवी है अब मुझे जल्दी से आके रेव्यू बनाना था वरना दो दो हात करके आता मैं थेटर में उससे अगर तुम अभी भी मुवी के रेव्यू का वेट कर रहे हो मत वेट करो इस नॉट वर्थ वेटिंग अभी जाए कि ठीकट लो मुवी देखो भाई अभी देखने जाओ या ना जाओ तुम इस पर डाउट करोगे तो वो मुवी की इंसल्ट हो जाएगी इndian cinema की इंसल्ट हो जाएगी एसा कुछ इंदियान सिर्मा में पहले ही नहीं किया गया है और जिस लेव़ल से किया गया है जिस तरह से एक्जीक्यूट किया है unexpected and mind-blowing एक बार इस movie का internal vlog देखोगे ना तो तुम लोग भूल जाओगे कि बाहूबली क्या थी हाँ मजाग नहीं कर रहा हूँ मेरे जैसे पता नहीं मेरे यह चे कितने सारे लोगों ने थेटर में बाहूबली नहीं देखी और अगर तुमने बाहूबली को थेटर में मिस किया तो this is your time क्योंकि this is the next बाहूबली आफ इंडियन सिनमा और भाई साब ना गाशुन की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है क्योंकि बंदे ने हर एक प्रॉबलम का एक बैक अप शोलिशन अल्गे रख रख खा था अब तुम जाके वह सीधा मुवी पर experience करो बट इस ट्विस्ट की विएस से मुवी के पार्ट डूदले बहुत बड़े setup हो चुका है जिसको मैं अगली विडिया में डिसकस करूँगा खेह डीटेल में बात करें तो मुवी एक बहुत high note पे start होती है जहाँ एक महाभारत के ब्लॉग को दिखा जाता है and it's just mind blowing क्योंकि वह sequence बहुत ज्यादा powerful है और उसके ठीक बात पूवी दिरे दिर चीज़ों को setup करती है और अपने प्रभास के character को introduce कराती है और जब प्रभास का character introduce होता है तो अपने साथ लाता है थोड़ा बहुत humor और comedy जो कि कई के जहाँ पर करती है और कई के यहां पर hit and miss हो सकती है लेकिन मुवी के second half में जब भैरवा को serious होना होता है प्रभास में nail किया है वो पूरा block और जितने भी लोग बोलता है प्रभास को acting या थी भाई सच में अंदे हो क्या क्योंकि बंदे की असली personality polar opposite है वो एक इतना introvert आदमी है कि ठीक इससे media conferences तक attend नहीं कर पाता और movies में उतने fierce character को इस तरह से play करता है I just cannot understand where you all say प्रभास can't act तुम जैसे इस movie को example करे ले सकते हो बंदा पूरी movie में अलग दिख रहा होता है लेकिन उस special block के अंदर भाई साह माइं ब्लोइं लेकिन यह first half जहां end होता है interval block इतना ज्यादा high note है na interval block का seeds से उचल पड़ोगे मतलब मेरे theater में almost houseful था और लोगों ने बहुत ज़्यादा enjoy किया and I don't think कि इस से powerful interval block किसी और movie का हो का intention नमगे अंदर क्योंकि जिस music के साथ वो powerful scene दिखाया जाता है दिपिका पायद को और प्रभास के character का बहुत शांदार इस तरह का interval block I mean बहुत rare होता है देखने के लिए बहुत powerful scene था और इनी सारे powerful scenes को amplify कर आता संतोज नरेंड का music हाला कि movie के first half में हमें action sequences कुछ जाता नहीं देखने को बली लेकिन movie का second half इसकी भरपाई कर देता है जहां भर-भर के action sequence देखने को मलते हैं और second half में ऐश्वतामा और वहरवा की fight भी हमें देखने को मलती है और भाई ये बात माननी पड़ेगी कि आमिताफ बच्चल प्रभ भी नहीं होगा कि ये प्रभास की movie है overall ये अश्वतामा की movie लग रही होते है बट वो एक end sequence है जो अश्वतामा से पूरी line light खीच के ले जाता और भहरवा के उपर shift कर देता है इन्हीं सब के बीच movie के visuals इतने शांदार है कि तारीव कम बड़ी और देखके लगता है कि और ही high notes को तोड़ की एक नया bar set करता है जो कि इस movie के part 2 के लिए बहुत ज़्यादा high बना देता है and I personally think कि कलकी का part 2 बाहुवली 2 से कितना ज़्यादा बड़ा होने वाला है it's just unimaginable अब इतनी साली तारीफ मैंने movie की कर दी है तो ऐसा नहीं कि movie flaws नहीं है movie flaws है बट उने easily ignore कि जा सकता है सबते पहले जो props यूज़ कियेगा है guns वगयरे के लिए वो थोड़े fake लगते हैं खासकर संबाला के जो लोग है वो लोग जो gun यूज़ कर रहे है वो थोड़ा fake लग रही होती है बट उसको तुम एजली इग्नोर कर सकते हो साथे कुछ जगा पे VFX off जरूर और अगर तुम इस मूवी को मिस करते हो तो थेटर में क्या देखने जाओगे गनपत या आधी पुरूश